Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. प्यारे मित्रों, सबसे पहले वीडियो को देखने के पहले, आगे बढ़ने के पहले आप लोग के लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी हुई है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के उस लिंक को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ से आप एक व्हाट्सएप ग्रुप आपको मिल जाएगा जिसमें से आपकी तैयारी के रिलेटेड मटेरियल आपको वहाँ पर दिए जाएंगे। आज हम चर्चा करने वाले हैं कि cuet hindi की तैयारी कैसे करें, कि cuet जो हिंदी का आपका पेपर होने वाला है, ओके, उसकी तैयारी कैसे करें। तो आपके पास टोटल कितने 50 क्वेश्चन, मैं यदि 2022 की बात करूं तो पिछले वर्ष जो आपके पास में थे 50 क्वेश्चन थे और 50 में से कोई 40 करना था बच्चों को शायद, है ना। तो अभी पेपर भी हम देखेंगे, ये हमारे पास पेपर भी है, सॉल्व पेपर यहाँ पर 2022 का, देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे कि टोटल आपके पास नीचे दिए गए 50 प्रश्नों में से कोई 40 आपको हल करना है ना। 50 में से पिछले वर्ष कितने सवाल हल करने को दिए गए थे, 40। तो उसकी बात हम थोड़े देर में करेंगे, मगर सबसे पहले हम बात करते हैं कि cuet hindi में आपको क्या-क्या तैयार करके जाना है। ओके, तो भाई आप जो तैयार करो इसमें क्या आएगा, सबसे पहले एक गद्यांश आएगा, ओके, और उस गद्यांश पर आपके पास आधारित प्रश्न आएंगे, मतलब जिसको आप लोग अनसीन पैसेज या बोलते, अपठित गद्यांश बोलते हो, है ना, तो उस पर आधारित प्रश्न आपके पास में आएंगे। तो इसकी कोई तैयारी विशेष तो नहीं है, बस ये जो आप पुरानी प्रैक्टिस करते थे उस पर प्रैक्टिस कर लो। एक आपके पास में दूसरा क्या रहेगा, आपके पास में दूसरा जो रहेगा वो पद्यांश का मैटर रहेगा और उस पर आधारित प्रश्न आएंगे, ठीक है ना, उस पर आधारित प्रश्न रहेंगे। आप ये मत समझो कि आपके बुक से कुछ कोई चैप्टर वगैरह आएगा, बुक वगैरह से कोई चैप्टर नहीं आता है इसमें, ओके। और क्या रहेगा, अब आपके बाद इसका सेक्शन शुरू होता है ग्रामर। तो आपकी ग्रामर वाला पार्ट जो है इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आपकी ग्रामर बहुत शानदार होनी चाहिए। ग्रामर में जो चीज़ें आती हैं मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ग्रामर में ग्रामर से रिलेटेड कुछ भी तत्सम तद्भव वगैरह जो आप पढ़ते हो और भी जितनी टाइप की ग्रामर होती है उससे रिलेटेड आपके आएंगे रिक्त स्थान। तो रिक्त स्थान इस पेपर में बहुत सारे होते हैं, ऑप्शंस दिए रहेंगे और रिक्त स्थान आपको भरना पड़ेगा, ओके। और मैं बोलूँ किस पर आप लोग काम कर लो, आप विलोम शब्दों पर थोड़ा सा काम कर लो, ज़्यादा मुश्किल नहीं होते विलोम शब्द। यूट्यूब में वीडियोज़ लगाओ और बस उनका मनन करते जाओ, आपको समझ में आता जाएगा, याद होता जाएगा, कुछ करना नहीं है। देन इसके बाद क्या है, उसके बाद है आपके पास में आ, <clears throat> ये समानार्थी शब्द, ठीक है ना, समानार्थी शब्द, उसी को पर्यायवाची शब्द बोलते हैं। समानार्थी शब्द या पर्यायवाची शब्द भी आप लोग कर लो। उसके बाद समोच्च समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द है ना, इसको याद रखना, समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द मतलब कि एक ही शब्द होते हैं उनके दो दो उच्चारण होते हैं। जैसे तीन बेर, ओके, तो तीन बेर मतलब तीन बेर और तीन बेर मतलब तीन टाइम्स, थ्री टाइम्स या तीन बार। तो इस तरीके से समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द जो होते हैं जो कहीं ना कहीं अलंकार वगैरह में यूज़ होते हैं। अलंकार से मुझे याद आया, रिक्त स्थान में आपके पास अलंकार भी आएगा, ओके, रस भी आएगा और छंद वगैरह भी जो आते हैं वो भी आएंगे, उनकी तैयारी करके रखिए। अगला क्या है, वाक्यांश के लिए एक शब्द, ठीक है ना, वाक्यांश के लिए एक शब्द।
एक शब्द। ये वाक्यांश के लिए जो होते हैं एक शब्द, इनकी भी तैयारी कर लो, ठीक है ना। और दूसरी क्या है, वाक्यगत अशुद्धियाँ जो होती हैं, वाक्यगत अशुद्धि, जो अशुद्धियाँ हुआ करती हैं वाक्यों को सही करने की, वो भी आती है, उन अशुद्धियों को दूर करना होती है। और एक और रहता है क्रम व्यवस्थापन, क्रम व्यवस्थापन, क्रम व्यवस्थापन मतलब कि कोई आपके पास सेंटेंस दिया है कि खाता राम है खाना, तो राम खाना खाता है, उसको आप अरेंज करोगे सही तरीके से। तो ये आपका जो मेन टॉपिक्स हैं आपके, है ना, ये आपके मेन टॉपिक्स हैं, आप इनको करके जाओ आपके CUET एग्ज़ाम के लिए, ठीक है ना। तो मैं बताऊं आपको, बहुत स्कोरिंग पेपर होता है। इस पेपर में आप ये मत समझो कि आप मतलब नंबर गंवा करके आओगे। अगर आप नंबर गंवाते हो इस पेपर में तो ये आपकी बहुत बड़ी भूल होगी। मतलब मैं कहूँगा कि कोशिश करो कि 40 में से आप 35 प्लस खींचने की कोशिश करो इस पेपर में, क्योंकि बहुत बच्चे इसमें बहुत अच्छा करते हैं। ये एक फुल टू स्कोरिंग पेपर है, जैसे कि किसी क्रिकेट मैच में जो लूज बॉलर होते हैं उनकी पिटाई करी जाती है, ऐसे ही ये CUET का सबसे कमज़ोर वाला हिस्सा है। ओके, मतलब इसमें आपको खूब नंबर लूटने हैं। अगर आपने इसमें नंबर नहीं लूटे फिर आप मतलब आपका पेपर बाकी सारे पक्के बिगड़ जाएंगे, क्योंकि आप कॉन्फिडेंस तो जाएगा ही जाएगा। और ये मतलब लूटने वाला पेपर था, जिसको आपने नहीं लूटा तो फिर किया क्या। हम्म, तो इसकी बस यही है, ज़्यादा कुछ खतरनाक वाली तैयारी नहीं है, बस जो मैंने बता दिया आपको। थोड़ा ग्रामर पर पकड़ बनाइए, ग्रामर को स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, जो कि आपको एग्ज़ाम तक आपका काम कर सके। बाकी जो आपके मेन सब्जेक्ट रहेंगे उन पे आप ज़्यादा ध्यान दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।